हेलो फ्रेंच वेलकम बेक आज मैं आपको मेरी जो फ्रोंट बरांदा का गार्डेन है चोटी सी है उसको मैं कैसे सजाई हूं तो उसको मैं आपको दिखाउंगी पहले तो मैं थोड़ा आपको पलांस डिखा लिटी हो मैंने कैसे उसको औरिनास किया है तो सुबह-जबह मैं म कि एक बात हमेशा यार रखिए बात वानथ जमा से बात बर्वर्टरिंग से प्लांच ज्यादा खरब होते हैं ना कि अंदर वातरिंग से अंदर वातर फिर भी बलांच सेज आएंगे थिकिन अगर आप अपने एक्स्परियंस से बोल रही हूं कि मैंने बहुत सारा प्लांच मतलब प्यार में जादा जादा पानी दे देती हूँ और फिर बाद में पता चला के प्लांस का ज़र है वो गया तो आपकी लोग देख सेपते हैं मैंने कैसे लगाया है ये ग्रसेनिया है मेरे पास I think 5-6 वारिटीज कोलियस है कोलियस में एक बाद आप धियान में रखो कि बहुत ही वाटर सेंसिटिव हैं में बहुत ज़ड़ा पानी की जरूट है अब इन दिनों हमारे यहां पे बहुत चाड़ा थूप आ रहा है बहुत दर्मी पड़िये तो इन लोगों को दो तिन में पानी देना पड़ता है इस सा इस साइड भी मैंने कोलियस लगा के रखा है बहुत ही सुंदर पोटे है अगर आपके पास प्लारासना भी हो तब भी आपको उतना ही वोड़ेगा स्पाइडर प्लां जो है उसमें बहुत चुंदर पापसे से हैंड करते हैं अगर अच्छा लगता है और इस साइड में फान दर्वाजे के दोनों साइड मैंने इसे लगाया है कुछ स्टेंड पे हैं कुछ स्टेप्स पे हैं और रहा साथ हर्डिकल लोग दिने की भी पु अच्छी इसको सुखा के कुछ पनावाई और इस साइड का ही है इस साइड पे ऐसे बुठाजी पे उपर लिप्स्टिक एड मिनिमा है काफी सुन तर्वांस है और इस साइड में एक बरा सा अपका एंट्रियम में उसमें काफी सारे पुर्ज भी आते हैं ये कुछ चाइन और बस ऐसा ही है मेरा लूग फॉर्म तर्वासे के साथ साथ दोनों साइड में इसे लगा के रखा है अब अब बज़े लगता है कि कुछ कमी है और कुछ हर्याली होनी चाहिए और इस साथ में आधा है था स्लैप में मैंने कुछ ऐसे एक्स्टेंड करके लगाये हुआ है काफी सा इसमें कालांचो है डेसीवराइटी के फिर इस पो नाने क्या बोलता है एक जो वांडरी और कुछ फ्लाज भी लगेगी तो अच्छे लगेते हैं सीजन में विंका तो अपने आप लिए उठ जाता है आपको लगाने के क्यों जरू ठी नहीं होगी बस एक नहीं है आज के लिए थैक ये फॉर वाक्चेंग